आपने डॉग पाला है, वो अभी छोटा है, सुंदर है, क्यूट है, आपको बहुत ज़्यादा खुश भी रखता है, लेकिन क्या आप भी उसको Potty training देने में नाकाम हैं? क्या वो भी घर में गंदा कर रहा है, जिसके कारण हो सकता है आपके घर वाले उसको रखने से मना भी कर दें? तो आइए मैं आज आपको कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगा जो कि हंड्रेड परसेंट Working है आपके डॉग के लिए और उसके Potty training के लिए। तो यार दोस्तों, ये है मेरा एक छोटा सा चैनल Animalopedia. इस चैनल पे आपको dogs, exotic pet species, wild life animals और उनके फैक्ट्स के अलावा कोई और कंटेंट नहीं मिलेगा। तो यार जल्दी से सब्सक्राइब कर लो चैनल को और साइड में जो बेल आइकन है उसको तो दबा ही लो। तो आइए अब शुरू करते हैं। यार देखो, अगर आपने एक डॉग लिया है अभी अभी, वो आपके घर का नया फैमिली मेम्बर बना ही है, तो तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली। लेकिन हाँ, अगर आपको डॉग लिए हुए दो या तीन महीने हो चुके हैं तो आपके लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। लेकिन अगर आप सारी टिप्स सही तरीके से फॉलो करेंगे तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपका डॉग सही जगह पे पॉटी करना सीख जाएगा। यार देखो, जितनी भी डॉग स्पीशीज़ हैं उनके बिहेवियर में एक चीज़ होती है कि वो जिस सरफेस पे एक बार गंदा करते हैं और जिस जगह पर भी गंदा करते हैं, पॉटी करते हैं, सूसू करते हैं, वो वापस से दोबारा आके वहीं पे वो चीज़ करना चाहते हैं। तो यार अब आप लोग बोलने वाले हो कि इसके बारे में हमें कैसे पता चलेगा कि डॉग को पॉटी कब आ रही है? तो देखो, बहुत सिंपल फंडा है। सेवेंटी टू एट्टी फाइव परसेंट जितने भी डॉग्स होते हैं, स्पेशली पपी, वो खाने के पंद्रह से तीस मिनट के बीच में पॉटी करते हैं। बेस्ट तरीका ये है कि आप जब भी उनको खाना दो उसके थोड़ी देर बाद ही आप उनको ग्राउंड पे ले जाओ, वॉक कराने ले जाओ और कोशिश करो जहाँ पे थोड़ी सी ग्रास है उस एरिया में आप उनको ले जाके घुमाएं। एक चीज़ आपको और ध्यान में रखनी होगी, खाने के बाद आप जब भी उसको वॉक पे ले जाओगे तो उसको जहाँ जाना है बाहर उसको वहाँ पे जाने दीजिए। उसको तब ज़बरदस्ती खींच के आप कहीं और ले जा रहे हो वैसा ना हो, बस वो आपका कैंपस ना हो। इसी तरह अगर आपका डॉग लंबे टाइम तक के लिए सोया है या फिर तो बहुत लंबे टाइम के लिए घर में आपके साथ खेला है तो भी आप उन्हें वॉक पर ले जाइए। या जब आप लोग ये सब चीज़ें थोड़े थोड़े दिन करोगे और आपका डॉग बाहर करना चालू करेगा तो उसकी एक आदत सी बन जाएगी। फिर जब भी उसको पॉटी या शुशु आएगी वो कूदने लगेगा या जो भी आपका गेट है जहाँ से आप उसको बाहर ले जाते हो वहाँ पे जाके खड़ा हो जाएगा, बैठेगा। तो उसको आपको समझना पड़ेगा कि इस टाइम इसको आ रही है और मुझे इसको ले जाना है। और आपने यहीं पे अगर आलस किया तो बस आपकी ट्रेनिंग आपको वापस से स्टार्ट करनी पड़ेगी। यह मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है कि Potty training बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है, लोगों को लगती बहुत डिफ़िकल्ट है, लेकिन असलियत तो ये है कि कोई भी इन चीज़ों को हंड्रेड परसेंट फॉलो नहीं कर पाता। मे बी इसलिए कि आप शायद अपने काम में बिज़ी होते हो, या फिर तो कोई और रीज़न, आपको आलस भी आ सकता है। यार ये ट्रेनिंग केवल आपको एक महीने करनी है, लेकिन प्रॉपर ढंग से। उसके बाद आपका डॉग हंड्रेड परसेंट बाहर ही गंदा करेगा। अब एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि डॉग्स की जो साइकोलॉजी होती है वो अपनी पॉटी की जो सरफेस है उसको फिक्स रखना चाहते हैं। अब आप बाहर जाके उसको जहाँ पे भी पॉटी कराना चाहते हो, अगर वो किसी खाली जगह रोड के साइड की जगह है, कोई गार्डन है जहाँ पे ग्रास लगी है, या कहीं पे सूखी मिट्टी या रेत है, तो कोशिश करो कि आप उसको हमेशा वहीं पे ले जाओ, या जहाँ पर भी वो ज़्यादातर जाके करता है उसको वहीं पे ले जाओ। तो इससे उसके मन में भी एक चीज़ सेट होती जाएगी कि हाँ अगर मैं यहाँ पे आया हूँ तो मुझे यहाँ पे आके पॉटी करनी है। आपको यार कई सारे लोग का अलग अलग एडवाइसेस देंगे, आपने अभी तक हो सकता है कई सारी यूट्यूब वीडियोस भी देख डाली हो, लेकिन आप मानो या ना मानो, ये जो मैंने आपको दो तरीके बताए हैं ये सबसे ज़्यादा इजी और इफ़ेक्टिव तरीके हैं। तो यार दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ आपको ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो अभी कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अगर आप मेरी टिप्स फॉलो करोगे तो आपका जो डॉग है तो आपका डॉग बहुत जल्दी सीख जाएगा कि उसे कहाँ गंदा करना है और कहाँ गंदा नहीं करना। Thank you.